सब्सक्राइब करेंगे लास्ट वीडियो में मैंने आपको इलेक्ट्रॉलिसिस के कुछ बेसिक सिखाए थे जिससे कि हमने सोडियम का और क्लोरिंग का एक्स्ट्राक्शन किया था अभी उनी फंडों को लेके चल रहे हैं हम लोग और थोड़ा और कॉम्प्लेक्स वाला प्र पाट है तो लगे हाथ एक कॉंचेप्ट पढ़के दोनों काम हो जाएंगे ठीक है तो हम लोग स्टार्ट करते हैं एक्स्ट्राक्शन आफ एन्योच यह टॉपिक का नाम है और इसके लिए जो हम एपरेटर्स यूज करते हैं उसको बोलते कैस्टनर केलनर सेल चलिए शुर होंगा इसके जो मंदेन डिटेल्स हैं टेमपरेचर कितना होता है एनोंड कौन सा होता है यह तो आपको एंसी आटी बुक में से पता चल जाएगा बिटा रट लेना ठीक है तो देखो रटने वाली चीज तो अपने को रटनी ही हमको यह पता है कि केमिस्ट्री में आप एक अच्छा के लिए याद हो जाएगा इनफर्मेशन धीरे धीरे एंसी आटी में से पढ़ते रहो मैं भी आपको बहुत सारी इंफर्मेशन दूगा ठीक है बट हो सकता है इस वीडियो लेक्शर की सीरीज में कोई कोई इंफर्मेशन मैं ना दे पाहूं ठीक है बिकॉस क्वेशन करवा दूगा आपको पास्ट यह वाले और बहुत अच्छे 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 आपको एक चीज पर फोकस करना है कि यह लॉजिक स्ट्रॉंग हो गया ना तो इंफर्मेशन तो हम लोग याद कर लें ठीक है तो मैं आपको लॉजिक सिखा हूंगा तो क क्या करते हैं यह चीज इंफर्मेशन इसको याद करो तो अब जैसे क्वेशन आ जाएगा विच आपको इसका जो प्रोसेस है वह बहुत ही क्रियेटिव भी है और मज़ेदार भी है और इंपॉर्टेंटी ठीक है तो उसको देखते हैं अब यह जो एन्यवच का प्रोडक् हम लोग donate कोड़ Er geht legal को elle इसको करते क मौन इसकर आप जाएगा अब अच्छ ट्रावयका करेंग और इसको करते करते मैं अजक में अजय को в प्रोड़ी करते एन्यन इन्यवच इस प्रोडियूसट बः इलेक्टा लिसस बाफोस एने सी अब द्यान से सुनों लास्ट वीग में मैंने molten NACL लिया था यहां पर aqueous NACL है difference क्या होता है देखो NACL तो भई NACL है उसमें से निकलेगा na plus and cl minus ठीक है बट जैसे आप aqueous की बात करते हो ना तो उसमें पानी भी है और मैं आपको एक simple funda समझा देता हूँ practically speaking मतब theoretically speaking पानी में बहुत ज्याद H प्लस और OH नहीं होता है बता आपको logic समझाने के लिए मैं practically बोल सकता हूँ कि यह पानी के अंदर से ना H प्लस और OH माइनस निकलेगा ठीक है और अब ध्यान से समझो मैं वही वाला छोटा सा apparatus बना रहा हूँ यहां पर हमने एक battery लगा दी इस battery के साथ हमने कुछ electrodes लगा दी है मैं आपको बहुत दी simplistic definition दे रहा हूँ अगर आप proper इसका diagram देखोगे हर book पर हो था CRT में है तो आपको diagram as it is रटने की जुरत नहीं है जो बच्चे boards की तियारी कर रहे है वो लोग फिर भी चलो रटलो क्योंकि हो सकता है boards में आ जाए बट अपने जेही में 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 diagram रटने की जुरत नहीं होती बस आप इतना सा रटलो की temperature क्या होता है इलेक्ट्रोड कौन सा होता है बस इतना सा जैसे इसका एक technical point है कि हम लोग थोड़ा सा calcium chloride भी लेते हैं ठीक है इसके साथ क्योंकि उससे temperature जो melting temperature थोड़ा कम हो जाता है अब यह उतना technical point नहीं है रटलो है ठीक है अब logic सुनों जो बहुत जाद है important ठीक है पहले तो आप यह लिख लो क्योंकि मुझ यह board को मिटाने की जरुत पड़ेगी बीच में देखो जी aqueous NaCl है aqueous NaCl में NaCl में NaCl माइनस B है H प्लस OH माइनस B है बैटरी का रोल क्या है वो तो हमको पता ही है बैटरी का काम होता है electrons को इधर से खीचना और उधर देना ठीक है तो यह हो गया positive side of the battery यह होगा negative side of the battery हमने जैसे लास्ट वीडियो में देखा था इस वीडियो में भी विल्कुल से में यह एनोड है हमारा एनोड वो होता जिस पर oxidation होती है तो यह दोनों लोग Cl माइनस और OH माइनस अपना electron देने के लिए एनोड पे जाएंगे और Na प्लस और H प्लस यह दोनों लोग electron ल मिलते हैं reduction होता है ठीक है तो जहां पर electrons मिलते हैं वहां पर वही लोग जाएंगे न जिनकों electron चाहिए और जहां पर electrons देने होते वहां पर वही लोग जाएंगे जिनके पास electrons extra है मैं आपको एक सिंपल एक्जांपल देता हूँ जैसे blood donation camp लगा तो वहां पर blood donate करने के लिए लोग जाते हैं न ठीक है तो blood donate वही करेगा जिसको लगता है कि मैं healthy हूँ मैं blood donate कर सकता हूँ तो अब जहां पर electrons को release करना है तो वही आद भी वहां पर जाएगा जिसको लगता है कि मेरे पास काफी electrons है तो यहां पर दो species ऐसी हैं जिनके पास काफी electrons है एक तो है CL माइनस ए उनका oxidation होगा तो वो लोग एनोड पर जाएंगे और cathode पर कौन जाएगा जिनको electrons लेने अब वो भी हमारे पास दो लोगें कौन से दो लोगें एक है na plus एक है h plus उन दोनों को electron लेने है ठीक है वाट अब असली game शुरू होता है जब na plus और h plus दोनों cathode के पास पहुचे और उन्होंने बोला कि भईया मुझे electron चाहिए तो दोनों को electron दिया जाएगा क्या या किसी एक को दिया जाएगा और अगर किसी एक को दिया जाएगा तो क्या logic से दिया जाएगा तो बस main game अब यही है टिक है तो आप जल्दी से यहाँ पे जो भी लिखा है उसको जल्दी से सुनो इसको बोलते competition ठीक है बिल्कुल आपके एक्जाम में भी ऐसा ही है कि बच्चे कितने भी पढ़ने में अच्छे हूँ बच सीट्स लिमिटेड है तो सीट्स किन बच्चों को दी जाएंगे उनमें competition है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स किसको दिये जाएंगे उसमें competition हो रहा है इसको टेक्निकल लेंग्वज में हम लोग selective discharge भी बोलते selective discharge ठीक है टेक्निकल वर्ड की इतनी कोई attention मतलो है simple language में समझा करो फिर words words आपको याद हो जाएंगे इन दूनों मेंसे किसको electron दिया जाएगा यह इस बात पर dependent है कि दोनों मेंसे किसको जाएदा जरूरत है electron की अब किसको जाएदा जरूरत है किसको जरूरत नहीं है कौन जाएदा खुश होता है electron लेके कौन नहीं होता है इसके लिए ने एक technical word है जिसको मैं बोलता हूँ SRP potential मतलब standard reduction potential या फिर standard रहा दो reduction potential किसकी reduction करन की ताकत जादा है अब यह यह सारी values तो हमको याद नहीं होती है एक पूरा चार्ट है NCRT में इलेक्ट्रकेमिस्ट्री में चो दिया हुआ है बट मैं आपको एक फंटा सी खा देता हूँ हर जगा value याद करने की जरूरत नहीं होती कभी कभी logic भी लगया तो देखो logic लगा का काम होता है electron देना थो sodium से Na प्लस आसानी से बनता है और electron easily निकलता है तो मतलब मैं जो बोल सकता हूँ कि sodium की tendency electron देने वाली काफी ज़ादा है तो मतलब जो forward reaction है यह काफी अच्छे से होती है और अगर forward reaction बहुत अच्छे से होती है तो backward reaction उतने अच्छे से नहीं होती है य या तो element की tendency होगी electron देने वाली या element की tendency होगी electron लेने वाली दोनों का आप एक साथ नहीं होते हैं या तो आप electron देने में अच्छे हो अब जो sodium है न वो electron देने में बहुत अच्छा था और अगर मैं compare करूं तो hydrogen से तो अच्छा ही है कि किया न तो sodium electron देने में hydrogen से अच्छा था तो इसी लिए na plus electron लेने में h plus से बेकार है उल्टा हो गया न अगर sodium electron देने में अच्छा है तो फिर लेने में अच्छा नहीं है तो यह जो backward reaction है जहां पे na plus एक electron लेके sodium बनाएगा वो उत्री अच्छी नहीं होती है on the contrary अपना hydrogen electron देने में उतना भी अच्छा नहीं था तो लेने में कम से काम उतना अच्छा होगा तो जब मैं दोनों का comparison करूंगा तो electron देने में जादा अच्छा था sodium तो इसलिए लेने में जादा अच अच्छा कौन है एच प्लस तो एच प्लस को electron मिल जाएगा और एच प्लस विल कनवार्ट इंटो hydrogen अगर आप थोड़ी सी बैलनसिंग करो तो एच प्लस विल गिव यू तो एच टू गास विल बी लिबरेटेड आट के थोड़ तो यह बहुत इंपर्टेंट वेशन है इन कैसनर केलनर सेल वाट इस डिस्चारज्ट एट के थोड़ तो आंसर इस हाइड रूच ठीक है अच्छा इसमें एक छोटा सा कैच भी है वह जल्दी से बतायता हूँ उसके रीजन्स अपने को एलेक्ट्र केमिस्टी में समझ में आएंगे बट फिलाल अगर आपका कैथोड कोई नॉर्मल कैथोड है ग्रेफाइड कैथोड नॉर्मल प्लाटिनम कैथोड कोई भी कैथोड तो वही आंसर होगा जो हमने सुना है ठीक है हाइड रोच बट एक स्पेशल केस होता है वो स्पेशल केस कैसनल केलनर सेल का पाट नहीं है बट मुझे याद आगे तो आप अगर आपने इलेक्ट्रोड स्पेशल लिया मर्करी इलेक्ट्रोड तो मर्करी इलेक्ट्रोड की केस में यह लॉजिक थोड़ा उल्टा हो जाता है मर्करी इलेक्ट्रोड की केस में सोडियम इस डिस्चारज़ और उसका एक स्पेशल रीजन है सोडियम क्यों होगा special case अगर आपने mercury लेक्ट्रोड लिया होता तो sodium discharge होता क्योंकि sodium mercury के साथ एक amalgam बना लेता है जो कि एक बहुत stable compound है तो stable compound के बनने की वज़े से sodium निकल आता है अगर mercury वाला special case ना हो तो normal hydrogen निकल था बट अगर mercury आ जाए तो फिर sodium निकल तो normal kessner keller cell में हम लोग graphite electrodes लेते हैं ठीक है तो mercury mercury की जरुद नहीं है तो tension नहीं है तो special case नहीं है तो अपना normal hydrogen निकलेगा is that fine ठीक है इन दोनों में competition में कौन जीता hydrogen क्यों जीता हम लोगों ने common sense लडा लिया ठीक है बट हर जगा पे यह वाला logic लगे देखो logic हर जगा लगता है बट क्या होता है कभी कभी हम लोग उस logic को apply नहीं कर पाते है विकोज काफी सारी inorganic की knowledge चाहिए होती है तो वहाँ पर हम लोग use करेंगे srp value तो अभी जो next phase नहीं इसी reaction लगा cathode की जगा अब हम शुरू करेंगे anode तो anode की उपर हम लोग srp value उसको use कर लिए तो अब anode की उपर क्या चल रहा है अब anode की उपर देखो जी आप मान लो c l minus गया और आप मान लो o h minus गया बैसे o h minus की जगा books में water लिखा होता है ठीक है h2o का oxidation हो रहा है बट मैं आपको समझाने के लिए जैसे हमने पहले h plus लिया तो यहाँ पर बहुत ले हो ठीक है या तो c l minus अपना electron दे देगा और यह बन जाएगा ठीक है electronic अलाया एक यह o h minus अपना एक electron दे देगा और कुछ कुछ बन जाएगा ठीक है उसकी tension मतलो हमने अब ऐसा देखा कि anode पे अब again competition शुरू हो गया srp values के हिसाब से c l minus की electron देने की tendency is more बात खतब ठीक है तो दो electron दो chloride ने दो chlorine कितरो दो electron दे दी है तो यह जीत गया बस आप अभी तरह याद रखो तो c l minus अगर जीता तो c l 2 will be produced और c l 2 will be discharged at anode और o h बिचारा अंदर ही रह गया container में अब ध्यान से सुनो हमने ऐसा एक apparatus बनाया था यहाँ पे na plus और h plus गये थे यहाँ पे c l minus और o h minus गये थे वहाँ से कौन जी दिया था h plus तो वो h 2 बना के release हो गया यहाँ पे कौन मचा मतब यहाँ पे कौन discharge हुआ c l 2 तो वो discharge हो गया तो अब देखो जो discharge नहीं हुआ वो है na plus जो की system में present है जो discharge नहीं हुआ वो है o h minus जो की system में present है अब इन दोनों के combination को ही तो आप na o h बोलते हो तो बन गया na o h तो brain funda क्या है उधर से h2 release कर दिया इधर से c l2 release कर दिया तो इधर o h बच गया उधर na plus बच गया na plus और o h अगर दोनों ही एक system में present है तो उसी यह को एन वच बोलते है न तो एन वच का production हो गया right अभी इसमें बहुत technical details है कि voltage क्या लेना है कितने time के लिए लेना है बट मैंने आपको भी क्या logic सिखाया कि competition अगर हो जाए के थोड़ पे और एनोड पे तो competition में कौन जीतता है उसके हिसाब से हम लोग देखते है कि कौन discharge होगा कौन नहीं होगा ठीक है तो last वाला वीडियो और यह वाला वीडियो आप club करके देख लो तो आपको पता चल जा जाएगा और जो है उसी से electron लिया जाएगा बट जब दो-दो लोग possibility में आ जाते तो फिर battery है decide करती है कि कि किसको electron दिया जाए पहले और किसको दिया जाए बाहद में तो उसी चीज़ को utilize करके हम लोगों ने एनोच का production कर लिया is that fine I hope आपको logic समझ में आया होगा अगर थोड़ा भारी हो गया तो यार repeat कर लो revise कर लो मतलब थोड़ा पीछे ले जाओ और वीडियो को वापिस प्ले कर लो या तो में बात वही है कि notes बनाते रहो काफी technical concepts में आपको बताऊंगा ठीक है और मेरा purpose भी है कि 10 से 15 मिनिट का मतलब बहुत लंबे लंबे वीडियो ना ह आते हैं पर अगर कोई भी चीज आपको नहीं समझ में आ लिए वीडियो को बार बार रिवाइंड करके देखो और फिर भी अगर कोई particular point आपको नहीं समझ में आता है वीडियो के अंदर तो आप मुझे time time बता दो कि सर ग्यारा बच के मदब 11 minute और 20 second पे आपने जो concept explain किया न वह वाला concept मुझे समझ में नहीं आया तो मैं next आने वाले वीडियो में उस particular point को cater कर दूँगा don't worry ठीक है तो हम लोग इसको जितना possible interaction रख सकते न उतना रखेंगे तो आप अपना काम करो और आपका काम क्या है notes अच्छे से बनाना और मैं आपके लिए अच्छे अच्छ